हेलो स्टूडेंट, जावा कोर का एमसीक्यू का सिक्स पार्ट है। इससे पहले पांच पार्ट मैंने अपलोड किया है, आप लोगों ने मे भी देखा होगा, अगर नहीं जिन्होंने नहीं देखा देख लें, आपका एटलीस्ट जावा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो सिक्स पार्ट में चलते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन जो होगा, इसमें कुछ क्वेश्चन आपके स्ट्रिंग के ऊपर है, ठीक है, उसके नीचे कुछ क्वेश्चन आपको ओवरलोडिंग के मिलेंगे। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे चलते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, string in in Java is a, ठीक है, जो स्ट्रिंग है जावा में क्या है, तो स्ट्रिंग जो होता है एक क्लास होती है। तो जावा में स्ट्रिंग हैंडलिंग के लिए आपके पास तीन क्लासेस हैं, एक स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग बफर और स्ट्रिंग बिल्डर है। ठीक है, तो आपका जो यहाँ पर सबसे बेसिक जो क्लास होता है आपका वो स्ट्रिंग, स्ट्रिंग क्लास होती है। स्ट्रिंग क्लास के थ्रू जो है आप जो है स्ट्रिंग कुछ भी स्टोर करते हो, उसमें कुछ भी मॉडिफिकेशन करना होता है, कुछ जो भी करना होता है, तीनों क्लास का यूज करके ही आपको सारे काम करने होते हैं। Which of this, second देखो, which of this method of string class is use to obtain character at specific index. मतलब किसी स्पेसिफिक इंडेक्स से कोई करेक्टर फाइंड करना है किसी एक स्ट्रिंग से, तो कौन सा यहाँ पर मेथड होता है, वो मेथड होता है करेक्टर एट। लेकिन अब यहाँ पर करेक्टर एट कौन सा है, वो करेक्टर एट ये वाला है। देखो जावा में एक अच्छी बात क्या है कि जावा बहुत स्ट्रक्चर्ड वे में लिखा गया है। मतलब स्ट्रक्चर्ड वे में मतलब हुआ कि जावा में अगर कोई क्लास है, ठीक है, अगर वो दो नाम से या तीन नाम से बना हुआ है तो उसका हर नाम, हर वर्ड नाम मतलब वर्ड से बना हुआ है अगर, तो उसमें हर वर्ड का पहला लेटर कैपिटल होगा। ठीक है, जैसे डाटा इनपुट स्ट्रीम, तो डाटा इनपुट स्ट्रीम, तो डी का, डी का डाटा का डी कैपिटल होगा, इनपुट का आई कैपिटल होगा, स्ट्रीम का एस कैपिटल होगा। लेकिन अगर वही अगर मेथड है तो मेथड में क्या होगा, वो उसमें पहला, पहले वर्ड का जो पहला स्मॉल होगा, बाकी इसके बाद जितने भी वर्ड आएंगे सबका लेटर फर्स्ट लेटर कैपिटल। इसे आप लोग करेक्टर एट, करेक्टर एट का क्या होगा, यहाँ पर सी स्मॉल हुआ, पहले वर्ड का स्मॉल हुआ, उसके बाद एट का जो है ए कैपिटल हो गया। इस तरह रीड लाइन करके होता है, तो रीड का आर का जो है, रीड का आर स्मॉल होता है, लाइन का एल कैपिटल होता है। तो ये चीज़ें अगर आप फॉलो करके चलोगे तो आपको कभी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है जावा में, खास करके नेमिंग में आप जो है जो भी आप मेथड देख रहे हो, जो क्लास देख रहे हो, उसमें प्रॉब्लम नहीं होगी। तो याद रखना क्लास का हमेशा पहला लेटर कैपिटल ही होता है। ठीक है, next which of this keyword used to used to refer a method, um, sorry, refer to member of base class from a sub class. मतलब इस सिंपल बात है, एक बेस क्लास है सब क्लास है, मतलब बेस क्लास पापा है और सब क्लास जो है लड़का है। ठीक है, लड़का को अपने पापा के पास मैसेज भेजना है या तो कैसे भेजेगा, तो भेजेगा सुपर क्लास। सुपर जो है उसके थ्रू, सुपर बताया था ऑलरेडी मैंने इसको एक्सप्लेन किया हुआ, सुपर के थ्रू जो है जो बेस क्लास होता है वो अपने पेरेंट क्लास से कंस्ट्रक्टर में कुछ भी मेथड, मतलब कुछ भी आर्गुमेंट पास कर सकता है बाय यूजिंग सुपर। ठीक है, next, which of this method of string class can be used to test To test two string is equality, ठीक है, मतलब इक्वल चेक करना कि दोनों आपस दोनों इक्वल है कि नहीं, मतलब ऐसा तो नहीं दोनों अलग अलग दुनिया से बिलोंग करते हैं, मतलब दोनों में आकर कंटेंट इक्वल है कि नहीं, ठीक है, ज़्यादा बकैती नहीं करते, इतना ही सुनो। दोनों में जैसे मान लो एक स्ट्रिंग में क्लास स्टोर है, दूसरे स्ट्रिंग में भी क्लास स्टोर है, तो हम कैसे मालूम चलेगा दोनों इक्वल है कि नहीं। तो ये आपका जो होता है वो इक्वल्स जो है डॉट इक्वल करके इसको इस तरह से लिखते हैं, जैसे हम स्ट्रिंग वन का ऑब्जेक्ट है तो उसमें लिखते हैं S one dot equal equals S two, ठीक है। इसका सिंपल सा मतलब होता है एस वन में एस वन जो ऑब्जेक्ट है उसमें जो स्ट्रिंग पड़ा हुआ है, अगर वो एस टू के जो ऑब्जेक्ट की जो स्ट्रिंग है दोनों मैच कर जाते हैं तो इसमें ट्रू देता है, अदरवाइज क्या देता है फॉल्स देता है, ठीक है। तो ये हमेशा ट्रू एंड फॉल्स देता है, अगर मैच किया तो ट्रू, नहीं मैच किया तो फॉल्स, ठीक है। लेकिन याद रखना यहाँ पर जो है इक्वल्स के में जो होता है वो आपका वो कैपिटल स्मॉल का भी जो है वो केस सेंसिटिव होता है, मतलब अगर, अगर आपका मान तो ये क्लास लिखा हुआ है, एक में क्लास में सब, सब स्मॉल है और एक में सी कैपिटल है, तो याद रखना ऐसे सिनेरियो में जो इक्वल जो होता है वो फॉल्स रिटर्न करेगा, वो तो केस सेंसिटिव होता है, ठीक है। अगर आपको चाहते हो केस आपको जो है मतलब स्मॉल और कैपिटल से फर्क ना पड़े तो उसके लिए अब तक कैप, कैप, इक्वल्स इग्नोर केस आप यूज कर सकते हो, ठीक है, उसका एक अलग मेथड होता है, ठीक है। Next, which are the following statement are incorrect, तो क्या लिखा है स्ट्रिंग इज ए क्लास, तो बिल्कुल करेक्ट है, स्ट्रिंग क्लास है। String in a Java are mutable, mutable का मतलब क्या है मैं बताता हूँ, यही इनकरेक्ट है, ठीक है, यही बी वाला ही इनकरेक्ट है, बता रहा हूँ क्या है। एवरी स्ट्रिंग इन सी वाला देखो, every string in is a object of, of class string, हाँ ये भी सही है, सारी स्ट्रिंग जो होती है क्लास, जो स्ट्रिंग क्लास का जो है ऑब्जेक्ट होती है। Java, Java define a peer, peer class of string called string buffer which allow, allow string to to be altered. हाँ अल्टर्ड मतलब चेंज हो पाती है, ठीक है, अल्टर मतलब स्ट्रिंग, स्ट्रिंग में जो भी आपके होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जो इसका इनकरेक्ट है वो म्यूटेबल है, मतलब चेंज नहीं हो सकता, जो चीज़ें उसमें पड़ी हुई हैं। तो म्यूटेंट, आपने एक्समैन मूवी देखी होगी हॉलीवुड की, अगर देखते हो तो म्यूट, म्यूटेंट क्या मतलब होता है, उसमें चेंजिंग आ जाती है, ठीक है, उनके जीन्स में चेंज आता कुछ चेंज है। तो यहाँ पर जावा में, जावा में जो स्ट्रिंग होता है उसमें चेंजिंग नहीं ला सकते हो आप। चेंजिंग लाने के लिए मान लो उसमें रिप्लेस का रिप्लेस आप करना चाहोगे, कोई करेक्टर उसमें रिप्लेस हो जाए, डिलीट हो जाए, कुछ नया उसमें मतलब कुछ नया करेक्टर उसमें इंसर्ट करना चाहते हो स्ट्रिंग में, तो वो सारे स्ट्रिंग क्लास के थ्रू नहीं कर सकते हो। उसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, स्ट्रिंग बफर का यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आपका है वो यही है, ठीक है, वो म्यूटेबल नहीं होते हैं स्ट्रिंग्स, जो क्लास स्ट्रिंग क्लास जो होती है वो म्यूटेबल नहीं होती है। एक्चुअली यहाँ स्ट्रिंग्स होगा, स्ट्रिंग होगा, string in the Java are, are mutable, ठीक है।
नेक्स्ट, अब इसका आउटपुट पूछ रहा है, लिखा है कि वो आउटपुट क्या है यहाँ पर। तो यहाँ पर सिंपल बात है, तो स्ट्रिंग में ओबीजे में क्या रखा है, I plus like plus Java, ठीक है। तो प्लस ऑपरेटर जो होता है जावा में ऐसा है कि ये ऑपरेटर जो प्लस ऑपरेटर के लिए यही ऑपरेटर ओवरलोडिंग सपोर्ट करता है, क्योंकि प्लस ऑपरेटर ओवरलोडिंग का मतलब क्या है, एक ही ऑपरेटर के कई सारे काम, ठीक है। जैसे प्लस क्या करता है आपको मालूम होगा, प्लस जो है नंबर को ऐड करने का काम करता है, साथ ही साथ यहाँ पर स्ट्रिंग में प्लस जो क्या करता है कॉन्केटनेशन करता है। इसका मतलब है आई को लाइक के साथ कॉन्केटनेट करे तो ये बन गया I like. उसके बाद फिर ये ऑपरेटर जब होगा तो I like के साथ ये जावा को कॉन्केटनेट कर देगा तो क्या हो जाएगा I like जावा। लेकिन यहाँ पर तो कहीं बीच में स्पेस नहीं है तो इसका स्पेस भी कहीं नहीं होगा, तो पूरा जो प्रिंट होगा I like जावा, इसका मतलब यही प्रिंट होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट, इसका आउटपुट पूछा कि आउटपुट क्या होगा, तो यहाँ देखो ऑब्जेक्ट यहाँ पर स्टोर है, ठीक है, ओबीजे में I like जावा, तो ये क्या होता है, यहाँ पर हम यहाँ करो character add, character add three, इसका मतलब थ्री इंडेक्स का जो करेक्टर है उसको प्रिंट करो, ठीक है। तो उसमें क्या होगा आपका, तो इंडेक्स देखो, तो पहला आई जो है वो जीरो इंडेक्स का, उसके बाद एक स्पेस है आपका वो वन इंडेक्स का, एल हमारा जो है वो टू इंडेक्स का, और आई आपका जो है वो आपका थ्री इंडेक्स का। तो कौन सा प्रिंट होने वाला है, आई हमारा वो थ्री इंडेक्स का है, वही हमारा प्रिंट होने वाला है। अब काउंटिंग कर लो, इस स्पेस को छोड़ना मत, ठीक है, स्पेस भी आपका जो है स्टोर होगा। तो जीरो वन टू थ्री, ठीक है, इस तरह से काउंटिंग कर दो, जो जिसका पूछेगा उसका जो है लिख देना, ठीक है। जीरो से याद रखना, जीरो से काउंटिंग करना, ठीक है, क्योंकि आप कंप्यूटर साइंस में हो, ठीक है, आप रियल में नहीं हो, भी प्रोग्रामर हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट, जो आउटपुट पूछा, सिंपल सी बात है इसमें, फिर क्या लिखा है, स्ट्रिंग ओबीजे इक्वल टू, ये पूछ रहा है कि लेंथ की, तो यहाँ पर I like जावा है, यहाँ पर सिंपल सी बात है लेंथ के बारे में बात हो रही है, तो ठीक है। तो लेंथ देखते हैं, लेंथ मतलब क्या हुआ, काउंट कर लो कितने नंबर ऑफ करेक्टर इसमें है। तो क्या हुआ, एक करेक्टर, फिर एक स्पेस भी है दो करेक्टर, उसके बाद दो के दो हुआ, चार इसमें चार लाइक वाला ऐड कर लो तो दो चार छः हुआ, एक स्पेस ऐड कर लो छः एक सात हुआ, ठीक है, और सात सात चार ग्यारह, ठीक है, सात चार ग्यारह, तो ग्यारह इसमें टोटल कितने ग्यारह, काउंट कर लो, स्पेस छोड़ना मत, ठीक है। तो कितना, तो यहाँ एक्चुअली होता क्या है, स्ट्रिंग जो होता है पर पर करेक्टर जो है एक जो है एक बाइट स्टोर करता है, ठीक है। तो यहाँ पर कितने नंबर ऑफ बाइट स्टोर होंगे आपका, वो eleven number of byte store किए जाएंगे मेमोरी में, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं। What will be the output of following Java program, ठीक है, आउटपुट पूछ रहा है। तो यहाँ पर तो ओबीजे एक नाम का है, उसमें हेलो रखा गया, ओबीजे वन है उसमें वर्ड रखा गया, ओबीजे टू है उसमें क्या गया ओबीजे रखा गया। मतलब ओबीजे वन ओबीजे हेलो था तो ओबीजे टू में भी क्या आया, हेलो आया, ठीक है। उसका फिर से ओबीजे टू में क्या गया, वर्ड रखा गया। तो घूम फिर के क्या हुआ, लेकिन एक साथ यहाँ पर स्पेस भी रखा गया, स्पेस, ठीक है। तो ओबीजे टू में स्पेस के साथ वर्ड रखा गया है, मतलब क्योंकि ये यहाँ स्टोर कराया लेकिन इसने रिप्लेस भी कर दिया इसको। तो ओबीजे टू में जो है वर्ड ही है, यही, यही पड़ा हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो ओबीजे और प्लस ओबीजे इसको प्रिंट कर रहे हैं, तो पहले हेलो प्रिंट होगा, क्योंकि ओबीजे में हमारा क्या है, हेलो है, हेलो प्रिंट होगा, फिर स्पेस के साथ उसके बाद वर्ड प्रिंट होगा। तो हेलो हेलो वर्ड प्रिंट होने वाला है। लेकिन एक्चुअली देखा जाए तो एक स्पेस ये है और यहाँ पर कोई स्पेस दिया गया, हाँ एक स्पेस ये है, तो दो स्पेस के साथ प्रिंट होना चाहिए। तो हेलो वर्ड यहाँ प्रिंट होना है सी, तो यहाँ पर तो दो स्पेस है, दो स्पेस चलो इतना इग्नोर कर सकते हैं इस चीज़ को। तो चलिए यहाँ पर दो स्पेस होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि एक स्पेस यहाँ पर आप दे रहे हो, ठीक है, और एक स्पेस इन दोनों के बीच में प्रिंट करने के लिए दे रहे हो, तो इसका मतलब ये आपका हेलो वर्ड यहाँ ये प्रिंट होगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट टेन वाला देखते हैं, यहाँ पर आउटपुट पूछ रहा है क्या है, तो पहले स्ट्रिंग में आपका ओबीजे में क्या है आपका हेलो है, ओबीजे वन में वर्ड है, ओबीजे टू में भी हेलो है, ठीक है। यहाँ पूछ रहा है OBJ OBJ dot equals OBJ two, मतलब ओबीजे में जो कंटेंट है क्या वो ओबीजे वन से जो है इक्वल है, तो ओबीजे में जो कंटेंट है हेलो और ओबीजे वन में जो कंटेंट है वो वर्ड है, तो ऑब्वियसली बात है इक्वल नहीं, तो इसका जो क्या आउटपुट आएगा वो फॉल्स आएगा, ठीक है। यहाँ पर देख लेते हैं OBJ OBJ dot equal the OBJ, तो यहाँ पर तो ओबीजे में क्या पड़ा हुआ है आपका वो हेलो पड़ा हुआ है, और ओबीजे टू में क्या हुआ पड़ा हुआ है वो भी हेलो पड़ा हुआ है, तो ये क्या होगा देगा ये ट्रू, तो फॉल्स ट्रू जो यहाँ पर फॉल्स ट्रू है इसको लगा दो, फॉल्स ट्रू यहाँ पर है तो इसका ये करेक्ट आंसर आपका ये फॉल्स ट्रू हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, समझ में आ गया आपको। अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो बता देना, कमेंट बॉक्स किस लिए रखा गया है, आपको कुछ भी पूछना हो पूछ लेना, ठीक है। अगर लाइक भी कर लो, अगर मन करे तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब करके रखो, अगर चैनल पे नए हो तो कर लो, ठीक है। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो है यहाँ से, ठीक है, which of these in the method which is executed first before execution of any other thing take place in a program। तो ये ये आपका जो है स्टैटिक मेथड के ऊपर बताया जा रहा है कि स्टैटिक मेथड जब सबसे पहले एग्जीक्यूट कर जाता है, ठीक है। तो स्टैटिक मेथड का करेक्ट एग्जांपल है। Next, which uh, what is the process of of defining more than one method in a class differentiated by parameter. तो अब ऐसी बात है, एक ही क्लास में, यहाँ एक क्लास में बात कर रहे हैं, सबसे मेन मुद्दा यहीं पर यही है, एक क्लास में एक एक से ज़्यादा मेथड आप जो है डिफाइन कर रहे हो, लेकिन केवल और केवल डिफ्रेंशिएट किससे कर रहा है, पैरामीटर से। इसको क्या बोलेंगे, सिंपल सा नाम है फंक्शन ओवरलोडिंग। आपको I think इतना क्लियर होगा, ठीक है। नेक्स्ट थर्टीन पे चलते हैं। Which of these can be used to uh, differentiate two or more method having same name? अरे यार फिर से जो है दो, मतलब दो कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे, दो या दो से तो ये भी फंक्शन ओवरलोडिंग का ही है, लेकिन ये पूछा कैसे कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। तो पैरा, पैरामीटर डेटा टाइप, हाँ बिल्कुल पैरामीटर का डेटा टाइप चेंज हो जाएगा तभी डिफ्रेंशिएट हो जाएगा। नंबर ऑफ पैरामीटर बिल्कुल अगर जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, उसके बेस पे भी ये डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। रिटर्न टाइप ऑफ पैरामीटर, हाँ ये भी एक तरीका है जो है आपका डिफ्रेंशिएट करने का। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो ऑल ऑफ the mentioned, सब के सब सही हो गए, ठीक है। Next, which of the data type Can be used for a method having a return statement in it, ठीक है, कौन कौन सा जो है मतलब रिटर्न टाइप स्टेटमेंट हो सकता है, ठीक है। तो इसमें देखो क्या है आपका, अगर रिटर्न हमको करना है, रिटर्न स्टेटमेंट अगर चाहते हो कि रिटर्न स्टेटमेंट रहे, ठीक है, तो क्या हो सकता है, ठीक है। तो वाइड में तो वाइड अगर लगा दिया तो रिटर्न स्टेटमेंट होने से रहा, ठीक है, क्योंकि वाइड मतलब होता है कि इसमें रिटर्न हो नहीं होना चाहिए, ठीक है। इंट फ्लोट दोनों कंडीशन में लगा सकते हो, ठीक है, मतलब वाइड ही एक ऐसा है वाइड अगर लगा दोगे तो नहीं होगा। उसके अलावा जो भी रिटर्न टाइप लगाना, इंट फ्लोट लगाओ, डबल लगाओ, करेक्टर लगाओ, स्ट्रिंग लगाओ, जो भी लगाना आपके ऊपर है, आप तो ज्ञानी हो और बाकी चीज़ें आप कर ले जाओगे, ठीक है। Next, which of this statement is incorrect, कौन सा स्टेटमेंट इसमें इनकरेक्ट है। पहला यहाँ पर देखो, two or more method with with the same name can be differentiated on the basis of their their parameter data type. हाँ बिल्कुल करेक्ट एंड सही है इसका कि दो या दो से अधिक मेथड जो है डिफ्रेंशिएट किस बेस पे कर सकते हैं, पैरामीटर के डेटा टाइप में, ठीक है। फंक्शन ओवरलोडिंग के बारे में बात हो रही है यहाँ पर। Two or more method having same name can be differentiated on basis of number of parameter. हाँ बिल्कुल नंबर ऑफ पैरामीटर के बेस पे भी डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, तो ये भी करेक्ट आपका स्टेटमेंट है। Any, any already defined method in Java, Java library can be defined again in program with different data type of the parameter. मतलब इसका मतलब पहले से कुछ, कुछ, कुछ मेथड आपके ऑलरेडी डिफाइन करके रखे हुए हैं, उस मेथड को आप फिर से डिफाइन कर रहे हो, पर उसमें क्या कर रहे हो आप जो है पैरामीटर चेंज कर दे रहे हो। हाँ बिल्कुल कर सकते हो, ओवरलोडिंग का ही कॉन्सेप्ट यहाँ पर है, जैसा किया जा सकता है, ठीक है। If a method, method is returning a value, value the calling statement must have a variable to store that value. नहीं, ऐसा कुछ नहीं है कि अगर मान लो कोई, कोई मेथड अगर कुछ रिटर्न कर रहा है तो जरूरी नहीं कि जो भी वैल्यू रिटर्न कर उसको कहीं स्टोर करने की जरूरत है, ठीक है। आप डायरेक्टली प्रिंट भी कर सकते हो, यह भी तो सिनारियो हो सकता है, तो स्टोर करने की ही जरूरत है, ऐसा कुछ भी जो है सिनारियो नहीं है। मतलब इसका मतलब क्या हो रहा है कि अगर एक स्टेटमेंट है रिटर्न कर रहा है, तो कह रहा कि हमको ऐसे मान लो एक स्टेटमेंट है इंट रिटर्न कर रहा है, तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि हमको हमेशा ए इक्वल टू मान लो एक सम का फंक्शन है, ये इस तरह से लिखना पड़ेगा, ठीक है। मतलब जो भी रिटर्न कर रहा है तो कहीं ना कहीं एक वेरिएबल में स्टोर कराना पड़ेगा, ये यही स्टेटमेंट कहना चाह रहा है। लेकिन कोई जरूरत नहीं है, हम नहीं कराना चाहते, हम इसको डायरेक्टली प्रिंट करना चाहते हैं। सम डायरेक्ट प्रिंट करते हैं, प्रिंट भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर system dot out dot print L N print करके साथ हम प्रिंट भी कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो वो ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा स्टोर ही कराएं, ठीक है। नेक्स्ट, अब यहाँ पूछ रहा है, ये ऐसी ये पहले से रिपीट हो चुका है क्वेश्चन, बस एक बार फिर से देख लो। एक क्लास है बॉक्स नाम का, ठीक है, यहाँ पर ये क्लास यहाँ से चालू हुआ है और यहाँ पर क्लोज हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर लिखा है विड्थ है, हाइट है, लेंथ है, वॉल्यूम है, ठीक है। यहाँ पर जो है वैल्यू में फंक्शन दिया गया है, इसमें कैलकुलेशन हो रही है। पहले देखते हैं हमने आप नीचे मेन मेथड यहाँ पर यूज किया गया है।
तो इन्होंने क्या किया आपका कि एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के बाद हाइट में इन्होंने वन डाला, लेंथ में इन्होंने फाइव डाला, विथ में इन्होंने फाइव डाला, ठीक है। फिर volume object dot volume three two three two one pass किया, तो यहाँ पर जो इस वाले हाइट पे जो है थ्री आएगा, इस वाले लेंथ में टू आएगा, इस वाले विथ में वन आएगा, ठीक है। दो याद रखना, इस वाला हाइट और ये वाला, ठीक है, इन दोनों से कोई लेना देना नहीं है, ये लेंथ और इस वाले लेंथ से कोई लेना देना नहीं है, ये विथ और इस विथ से कोई लेना देना नहीं है। ये इस फंक्शन के लिए लोकल वेरिएबल है, हाइट लेंथ विड्थ इस फंक्शन के लोकल वेरिएबल है, और ये जो सारी चीजें हैं ये जो है इंस्टेंस वेरिएबल है इस क्लास का, ठीक है। तो ये दिया ध्यान ध्यान देना। तो यहाँ पर जो विद और हाइट और लेंथ यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे हो, ये आपका जो विद है यही वाला विद है, ठीक है। ये जो हाइट है वो यही वाला हाइट है, ये वाला लेंथ है जो यही वाला लेंथ है। अगर आप चाहते हो ये वाला विद ले तो यहाँ पर इस तरह लिखना पड़ेगा, this dot with, ठीक है, इस तरह से करके लिखना पड़ेगा। लेकिन आपने ऐसा नहीं लिखा है, इसका मतलब जो है ये पैरामीटर का जो है, क्योंकि सेम नेम होने के कारण जो होता है ये यही वाला विद लेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या आपने पास किया, थ्री टू वन, मतलब हाइट में थ्री आया, लेंथ में टू आया और विद में वन आया। तो आपने यहाँ पर विद में, विद में क्या है, वन है, वन इंटू हाइट में क्या है three, one into three into two, तो इसका मतलब सिक्स आएगा। तो वैल्यू में क्या आ गया, सिक्स आ गया। फिर आपने सिस्टम डॉट यह ओबीजे डॉट वैल्यू प्रिंट किया तो प्रिंट होगा six. I think concept clear होगा आपको, ठीक है। सेम नेम हो, अगर सेम नेम है, अगर फंक्शन का वेरिएबल और इंस्टेंस वेरिएबल सेम है तो अगर आप डायरेक्टली ऐसे यूज करते हो तो फंक्शन वेरिएबल ही कॉल होगा, मतलब यूज होगा। अगर this dot करके यूज करोगे तो इंस्टेंस वेरिएबल यूज होगा, ठीक है। दिस क्या यूज करता है, दिस होता है करंट ऑब्जेक्ट को रिफर कर रहा है। ये बोला करंट ऑब्जेक्ट का, अगर मैं यहाँ लिखा this dot with, इसका मतलब करंट ऑब्जेक्ट का विद, मतलब ये वाले विद की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीजें ध्यान देना, ये चीजें बहुत बेसिक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन पे आते हैं। इसमें फिर दिया गया कि एक एक्स एंड वाई है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक फंक्शन बनाया गया, इसका रिटर्न टाइप बूलियन है, is equal करके रखा गया है, return equal to x equal to y किया गया है, ठीक है। यहाँ क्वेश्चन देखो, यहाँ ऑब्जेक्ट बनाया गया उसका एक्स में, यहाँ पर ओबीजे डॉट एक्स में पाँच दिया गया, ओबीजे वाई में भी पाँच दिया गया, तो दोनों की वैल्यू सेम है, ठीक है। हमने देखा ओबीजे डॉट इक्वल ये यहाँ पर आया, इसको कॉल किया, हमने यहाँ रिटर्न किया, अगर एक्स इक्वल टू वाई, तो ऑब्वियसली बात है एक्स में भी पाँच पड़ा हुआ, वाई में भी पाँच पड़ा, तो ऑब्वियसली बात है क्या रिटर्न करेगा, ट्रू रिटर्न करेगा। तो रिटर्न किया ट्रू, तो यहाँ प्रिंट हो जाएगा ट्रू, तो यहाँ तो प्रिंट कर दिया ट्रू, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्रू। जावा में कंडीशन ट्रू होने पर ट्रू प्रिंट करेगा, कंडीशन फॉल्स होने पर फॉल्स प्रिंट करेगा। लेकिन सी में अगर जाते तो कंडीशन ट्रू होने पे वन करता, कंडीशन फॉल्स होने पे जीरो प्रिंट करता, ठीक है। Next next eighty number question है, यहाँ पर विद है, हाइट है, लेंथ है, वैल्यूम है, ठीक है, वही है। यहाँ पर जो पैरामीटर नहीं पास किए गए हैं, ठीक है। यहाँ पर जो है कैलकुलेशन किया गया है, यहाँ पर एक जो है वो है कि वैल्यूम, यहाँ पर वैल्यूम में यहाँ एक्स पास कर रहे हैं, ठीक है। चलो देखते हैं क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। हाँ चलो यहाँ पर देखो ये दिया गया ओबीजे, यहाँ पर न्यू बॉक्स दिया, हाइट में इन्होंने वन दिया है, लेंथ में इन्होंने फाइव दिया है, विड्थ में इन्होंने क्या किया फाइव दिया है, और ओबीजे डॉट वॉल्यूम फाइव दिया। तो यहाँ पर तो सिंगल पैरामीटर पास कर रहे हैं। तो यहाँ पर आओ, यहाँ पर आओ, ये वाला देखो इसमें कोई पैरामीटर नहीं है, यहाँ पर सिंगल पैरामीटर है। तो ये एक्चुअली ये ओवरलोडिंग का कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर सिंगल, यहाँ पर कोई पैरामीटर नहीं है, यहाँ पर उसी नाम से एक और फंक्शन बनाएगा जिसमें सिंगल पैरामीटर है, तो इसका मतलब ओवरलोड किया मैंने। तो जो यहाँ पर पाँच भेज रहे हो, फाइव यहाँ पास करो तो फाइव ये तो रिसीव करेगा नहीं, क्योंकि ये तो चाहता है कि हम कुछ भी पैरामीटर ना मिले, तो इसको यहाँ पर आना पड़ेगा। तो ये होगा, तो यहाँ पर जो है आपका वो वैल्यूम में फाइव चला जाएगा। वैल्यू में फाइव गया तो इसका मतलब जो यहाँ प्रिंट करोगे वो वैल्यूम वो प्रिंट होगा आपका, वो फाइव प्रिंट होने वाला है, ठीक है। तो ये फंक्शन ओवरलोडिंग है। चलो एक क्वेश्चन है, फंक्शन ओवरलोडिंग कंपाइल टाइम है या रन टाइम पर पॉलीमॉर्फिज्म है, ये क्वेश्चन आप बताओ, ठीक है। इस कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के जरूर बताना क्या है ये। नेक्स्ट नाइनटीन में चलते हैं, what will the output of following Java program, ठीक है। जावा प्रोग्राम का आउटपुट बताओ। यहाँ पर देखो एक्स और एक्स में जो है एक्स है और वाई में वन रखा गया, एक्स में फिर टेन रखा गया, मतलब वाई एक्स में टेन है, वाई में वन है। लिखा गया अगर x not equal to ten, ठीक है, ये है। तो यहाँ पर अभी क्या है, और यहाँ पर x divide by zero equal to, x divide by zero equal to ये है, ठीक है। तो यहाँ पर तो क्या एरर है, यहाँ पर तो क्या जीरो वन टू या पूछा गया है, यहाँ पर रन टाइम या कंपाइल टाइम, तो एरर पूछा गया तो पहले एरर देख लो भैया, एरर है तो नहीं। तो सबसे पहला क्या है, यहाँ पर देखो जो मेन मेथड है आपका, तो यहाँ मेन मेथड जो है आपका वो पब्लिक नहीं है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है। तो यहाँ पब्लिक ना होने के कारण ये, ये कहेगा भैया कि पहले ऐसा है कि जो अब ये अब ये रन करा रहे हो प्रोग्राम को, उसमें मेन मेथड ही नहीं मिला हमको, ठीक है, तो तुरंत ये एरर दिखा देगा। अगर यहाँ पब्लिक भी आपने लिख दिया तब भी ये एरर है। एरर क्या है यहाँ पर, तब ये अभी तो कंपाइल टाइम एरर दिखाएगा, ठीक है, पब्लिक ना होने का कंपाइल टाइम है तो इसका करेक्ट आंसर तो कंपाइल टाइम एरर है, ठीक है। अगर आपने पब्लिक लगा दिया तभी ये एरर होगा, क्योंकि आपको एक्स को जो है आपने जीरो से डिवाइड कर दिया, जीरो डिवाइड हुआ तो ये आपका जो, अगर आप पब्लिक लगाने के बाद आप करोगे तो ये दिखाएगा run time error. Run time में क्या दिखाएगा, डिवाइड बाय जीरो एक्सेप्शन, ठीक है, कि आपने किसी भी नंबर को जीरो से डिवाइड कर दिया, ये एरर दिखाएगा। तो अभी यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो कंपाइल टाइम है, क्योंकि आपने यहाँ पर पब्लिक नहीं लिखा है, तो जो यहाँ पर एरर आएगा वो कि मेन मेथड not found करके आपका आएगा, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन ट्वेंटी है, अगर आप तो यहाँ अभी तक बने हुए हो तो उसके लिए thank you. तो लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर क्या है, एक आपका जो है तीन वो है, ठीक है, वेरिएबल है, और एक यहाँ पर कंस्ट्रक्टर है। कंस्ट्रक्टर जो क्या करता है, सब में वैल्यू असाइन कर रहा है, विद में फाइव, लेंथ में इस तरह से करके असाइन कर रहा है, वैल्यू में वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं। यहाँ पर देखो एक ऑब्जेक्ट बनाया एरिया नाम का, जैसे एरिया नाम का बनाया ऑब्जेक्ट तो क्या करेगा, तुरंत कॉल कर देगा किसको, कंस्ट्रक्टर। कंस्ट्रक्टर विद में फाइव डाला, लेंथ में सिक्स डाला, हाइट में क्या डाला, वन डाला, ठीक है।
अब मैं ओबीजे डॉट वॉल्यूम कॉल किया, वो जो वॉल्यूम में यहाँ पर विथ में कितना पड़ा हुआ, फाइव पड़ा हुआ, हाइट में वन पड़ा हुआ है और लेंथ में क्या सिक्स पड़ा हुआ। तो five into six thirty, thirty into one one मतलब थर्टी आया। वैल्यू में क्या आया, थर्टी आया। यहाँ मैं प्रिंट कर रहा हूँ system dot out dot print L N OBJ dot volume, तो वैल्यूम में क्या प्रिंट होने वाला आपका वो थर्टी प्रिंट है। तो करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा, थर्टी। I think ना क्लियर होगा आपको। अगर इसमें कुछ भी दिक्कत हो रही है, कुछ भी समझ नहीं आ रहा, कुछ पल्ले नहीं पड़ा है, तो आप जो कमेंट बॉक्स में मुझसे लिखें, मुझे पूछें। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, थोड़ा सा लोगों को ज्ञान बांटें, शेयर भी कर सकते हैं, करें अब इसको वीडियो को। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।